अब पिछले वीडियो में हमने देखे थे ह्यूमन लैब्स रेड के जो प्रेप्स मिशन है या फिर जो सेटअप मिशन है वो हमने पिछले वीडियो में देखे थे। और इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि ह्यूमन लैब्स रेड्स की जो फिनाले है उसको कैसे करना है। तो इस वीडियो को आप पूरा एंड तक देखना, काफ़ी इंटरेस्टिंग है इसका फिनाले और आपको मज़ा भी आएगा। आप जब खुद करने लगोगे इसे तो आपको काफ़ी मज़ा आएगा करने में। और ये सबसे इंटरेस्टिंग हाइस्ट है सारे अपार्टमेंट्स हाइस्ट में से, तो इसको पूरा एंड तक देखना। आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो जैसे आप इस हाइस्ट को स्टार्ट करोगे, इसमें चार रोल होते हैं, यानी कि दो बंदे जो होते हैं आपके वो ग्राउंड टीम में रहेंगे, एक आपका पायलट होगा और एक पायलट का जो सपोर्ट होता है गनर वो होगा। अब आप डिसाइड कर लो कि कौन कौन रहेगा। इस वीडियो में मैं ग्राउंड टीम हूं और मैं जो आपका पायलट का जो गनर है उसका भी मैं क्लिप दिखाऊंगा जब ये हाइस्ट कंप्लीट हो जाएगी। उसके एंड में मैं ना वो लगा दूंगा, गेम प्ले लगा दूंगा उसका। तो आपको यहाँ पर डिसाइड करना है कि आपको क्या कौन सा रोल लेना है। इस वीडियो में मैं ग्राउंड टीम में हूँ तो मैं आपको पूरा दिखाऊंगा कि अंदर ह्यूमन लैब्स रेड में कैसे रेड करनी है और एस्केप कैसे करना है। तो जैसे ही आप स्टार्ट करो इसको तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कि जो आप है ना वो हैवी सूट पहन लें, जो मैंने यहाँ पे सूट पहना है जिसमें बुलेट प्रूफ हेलमेट भी आता है। बस आपको क्या करना है, जैसे आपकी हाई स्टार्ट हो जाए, अब यहाँ पर मैं जो हूँ वो हूँ ग्राउंड टीम में, और आपका जो पायलट होगा उसको वैल्करी लेना होगा और जो गनर होगा, यानी कि आप चारों को आप चारों को एक हेलीकॉप्टर में बैठना है, वो है वैल्करी। अब वैल्करी का अगर आपको याद होगा पिछले मतलब वीडियो में मैंने आपको बताया था कि वैल्करी को हमने कैसे चुराना है वो वाले सेटअप में, तो वो वाले वैल्करी जो आपने चुराया वो यहाँ पर काम आएगा। बस आपको उस लोकेशन पे जाना है, आपके मैप में वैल्करी का होगा, आप वे पॉइंट सेट करके सीधा वहाँ पर जा सकते हैं। और जब आप वैल्करी के पास पहुंच जाए, आप चारों को उसमें बैठना है। जैसे ही आप वैल्करी लेके टेक ऑफ करोगे तो आपको एक और लोकेशन दी जाएगी जो कि एल्टीट्यूड होता ही, मतलब ज़रा सा ज़मीन से ऊपर होता है। आप देख सकते हो कि वहाँ पर जो येलो येलो सर्कल है मैप में, आपको वहाँ पर जाना है। ये थोड़ा सा एल्टीट्यूड पे होता है। अगर आपने प्रिजन ब्रेक खेली है फिनाले तो आपको पता होगा कि ये जो लास्ट में हम एंड करते हैं, स्काई डाइव करते हैं एंड एंडिंग में, तो वहाँ पे कुछ सिमिलर ऐसे ही कुछ येलो सर्कल होता है स्काई में, तो आपको उस ऑल्टीट्यूड पे पहुंचना है। और जैसे ही आप उस ऑल्टीट्यूड पे पहुंच गए, आपका पायलट ने आपको पहुंचा दिया, तो जो ग्राउंड टीम होती है वो यहाँ से करती है स्काई डाइव। अब आपको क्या करना है, स्काई डाइव करते वक्त आपको ध्यान रखना है कि आप ना कंपाउंड के बाहर ना जाओ, ठीक है। अब यहाँ पे मेरा जो पार्टनर था वो कंपाउंड के बाहर गया था और जो भी इस हाइस्ट में मेरे साथ थे वो थे डायनामिक हीमो, सिद्धि गेमर, अक्षत। तो इन लोगों को यार बहुत बड़ा शाउट आउट, तो इन्होंने मेरी काफ़ी हेल्प की। अब जो डायनामो डायनामो नहीं डायनामिक हीमो सॉरी, तो डायनामिक हीमो भाई क्या हो गया गलती से वो जो फेंस है उस साइड चले गए, ठीक है। वो अब अब क्या होगा, अगर आप उस साइड चले जाओ तो आपको भाग के सीधा आना पड़ेगा सामने वाले गेट से, तो ये बहुत ही मतलब लेंदी हो जाता है, यानी कि टाइम वेस्ट का काम हो जाता है। तो आपको क्या करना है, आपको ध्यान रखना है, भले ही स्लो आप पैराशूट खोल के लैंड हो जाओ, बस आपको इस पार्किंग लॉट में लैंड हो जाना है। अब देखो, अब उसको वहां से भाग के आना पड़ा सीधा मेन गेट से, और इसमें हमारा बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट हो गया। और जो आपकी जो पायलट वाली टीम होती है, पायलट और गनर वाली टीम होती है, उनको क्या बोलना है आपको कि वो हवा में उड़ाते रहे, नहीं तो क्या करना है, जो बीच पे होते हैं ना, इस, इस जो ह्यूमन रेड्स, रेड्स के पीछे एक बीच है, वहां पर उनको बोल दीजिए कि लैंड करने के लिए। अब यहाँ पे आपको एक स्टिकी बॉम्ब लेना है और जो की, की पैड है उसको उड़ा देना है, तो यहाँ पे वो रास्ता खुल जाएगा। और जैसे ही आप अंदर चले जाओ, जैसे ही शटर खुल जाए, आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको बस अब यहाँ से लड़ते जाना है, फायरिंग करनी है। और आपको मतलब स्नैक्स और जो आर्मर है यहाँ पे हाईली रिकमेंडेड है, क्योंकि यार ये जो एनिमीज होते हैं ये छुप कर बैठते हैं, क्योंकि अंधेरा होता है तो आपको इतना पता नहीं चलेगा कि कहाँ से कौन आ रहा है, अचानक से सामने आ जाते हैं कभी-कभी ये, तो आपको ध्यान रखना होगा। अगर आपके पास आर्मर मतलब लगा हुआ है तो मे बी आप को हेल्प कर देगा वो, अगर कोई एनिमी सामने से आ जाता है तो। बस आपको सीधा फॉलो करते जाना है चेक पॉइंट्स को, और चेक पॉइंट्स को जैसे आप फॉलो करते जाओगे और भी एनिमीज पॉपअप होते रहेंगे और आपको बस जाना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरी जो हेल्थ है वो एकदम लो हो गई है, क्योंकि मैं लीड कर रहा था, मैं देख नहीं रहा था, मैं सीधा अंदर घुसे ही जा रहा था, मतलब गन लेके फायरिंग करते करते, अंधाधुंध फायरिंग बोलते हैं इसको, तो मैं वही कर रहा था। तो यहाँ पर आपको केयरफुल रहना है, मेरे जैसे मतलब ये नहीं करना है आपको, ठीक है, ठीक से जाना है। और अगर आप यहाँ पे फेल हो जाओगे तो फिर आपको वापस से स्टार्ट करना होगा। और अगर आप सी एम एम के लिए ट्राई कर रहे हो देन भाई आपका तो सी एम एम यहीं पे एंड हो जाएगा, अगर आप जो मतलब मर जाओ तो, या फिर आपके टीम में से कोई भी मर जाए तो। सो, भाई आपको ध्यान रखना है, अगर आप सी एम एम के लिए ट्राई कर रहे हो तो बहुत ही आपको केयरफुल, भाई टाइम लग जाए लेकिन यार धीरे धीरे आगे बढ़िए, भले ही टाइम लग जाए। तो बस आपको यहाँ पे आना है इस वाले इस पे, और यहाँ पर आपको जो कसिनो या फिर कायो में जो होता है वो वाला की कार्ड यहाँ पे यूज़ करना है। तो एक और ये जो कट सीन है वो ट्रिगर हो जाएगा, और ये बहुत छोटा सा कट सीन है, बस इसके बाद आपको एस्केप करना है। अब ये मिशन जो है वो सिमिलर है स्टोरी मोड Gta, जो Gta अगर आपने स्टोरी मोड खेली है तो उसमें एक मिशन है मंकी बिजनेस करके, माइकल ट्रेवर और जो फ्रैंकलिन है वो स्टोरी मोड में वो ये मिशन खेलते हैं, उनके साथ वो एजेंट होता है, एफ आई बी वाला एजेंट होता है। सो भाई आपको ये मिशन काफ़ी सिमिलर लगेगा। तो बस आपको चेक पॉइंट पे आना, और यहाँ से जब हम स्टोरी मिशन में आपको अगर याद होगा तो यहाँ से हम एंट्री लेते हैं स्टोरी मोड में। तो यहाँ पर आप कंफ्यूज मत होना, आप सीधा इस जगह जब आओ तो आपको नीचे जाना है। अब मैं यहाँ पे थोड़ी देर के लिए मैं देख रहा था कि कहाँ पर है, आपको एकदम नीचे जाना है और इस वॉल्ट मतलब ये जो ड्रेनेज लाइन है इससे आपको बाहर निकलना है। अब आप जैसे ही बाहर निकलो तो आपकी जो चॉपर टीम या फिर पायलट टीम या फिर गनर टीम, जो भी आप कहो, आपकी दो दूसरे बंदे हैं, उनको रेडी रहना है आपको पिकअप करने के लिए, ठीक है। आप यहां से जब आप बाहर निकलोगे तो आप एक बीच पे निकलोगे, ठीक है। जैसे ही आप इस टनल से बाहर निकलो तो वहां पर एक बीच होगा बाहर, आपको उसके ऊपर जाना है। अब जैसे ही आप बाहर आ गए तो आपको यहाँ पे इस बीच पे आना और आपके पायलट टीम को बोल देना कि भाई आराम से भाई लैंड कर दे वैल्करी यहाँ पर, या फिर आप ऐसे फ्लेयर छोड़ सकते हो आ, कि उनको सिग्नल देने के लिए कि भाई आ, हम कहाँ पर है, आपकी लोकेशन ये करने के लिए। तो आपका पायलट देख लेगा कि फ्लेयर कहाँ से आ रही है और बस उसको बोलना भाई आराम से लैंड करवा दे यहाँ पर। अब यहाँ पर जो पायलट था उसने भाई उसको ज़रा सी मतलब वो ज़रा उसके स्किल्स कम थे, तो भाई हम यहाँ पर बहुत बचे, क्योंकि ये देखो उसने जो है लगभग वैल्करी को डुबा दिया था, इसलिए भाई मैं पहले ही ये था, अगर उसका जो टेल लग जाता मुझे, जो ब्लेड है उसका अगर टेल लग जाता तो मैं वहीं पर मर जाता, मर जा सकता था और हमारी हाइस्ट जो हमने ऑलमोस्ट कंप्लीट कर ली है वो हो जाती थी भाई सत्यानाश। तो जैसे ही आप बाहर निकलोगे तो आपके पीछे आएंगे ये चॉपर्स। अब आपको यहाँ पे बहुत ध्यान रखना है क्योंकि ये चॉपर्स आपको मार सकते हैं, ठीक है। हम ठीक से ध्यान नहीं दिया पहली बार तो इन्होंने हमको घेर कर मार दिया। तो आपको बस आपके पायलट को बोलना है कि भाई ढंग से उड़ा, ठीक है, ढंग से उड़ाना है, एकदम स्टेबल रखना है और आप बस एम लगाओ। अब इन चॉपर्स को आपको उड़ाना ही होगा, अगर आप उनको उड़ाओगे नहीं, आप इनको मारोगे नहीं तो ये आपको इस तरह से जो है वो होमिंग मिसाइल्स मारते रहेंगे। और अगर आपका पायलट उसकी स्किल्स अच्छी नहीं है तो भाई जो ये इनका जो इम्पैक्ट पड़ेगा मिसाइल्स का, ठीक है, जब होमिंग मिसाइल्स आप पे लगे तो जब इम्पैक्ट पड़ेगा हेलीकॉप्टर पे तो भाई वो पायलट संभाल नहीं पाएगा। जैसे कि हम यहाँ पर फेल हो गए, हमारी जो हाइस्ट है ये फेल हो गई यहाँ पर। तो आपको जो है भाई एकदम जो आपका पायलट है उसको भाई बोल देना है कि भाई धीरे धीरे उड़ा भाई, और जो गनर्स है उनको ध्यान रखना है कि वो जो है वो जो बजर्ड्स आ रहे होते हैं एनिमी बजर्ड, उनके ऊपर जो है वो ठीक से हमला करे। तो यहाँ पर हमने वापस से रिस्टार्ट कर लिया और जैसे ही आपके जो ये बजर्ड्स आए तो आपके पायलट को बोल देना कि भाई एकदम सीधा उड़ा या फिर एकदम स्टेबली, मतलब धीरे धीरे उड़ा, तो जिससे आपको आपके जो गनर्स है उनको टाइम मिल जाएगा कि जो चॉपर्स आ रहे हैं उनको फोड़ने के लिए। जैसे मैं समझ सकता हूँ यहाँ पर कि जो गनर्स होते हैं उनको मतलब लिमिटेड एक्सेस होता है कैमरा का, मतलब वो थो, थोड़ी ही मतलब घुमा सकते हैं आगे पीछे, मतलब जो अपनी जो गन लगी होती है। बट ये ज़्यादा बजर्ड्स नहीं आते, चार से पाँच ही बजर्ड्स आएंगे, तो ये इतना डिफिकल्ट नहीं होगा। अगर आपका पायलट सही उड़ा रहा है चॉपर को तो भाई ये बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होगा आपके लिए। तो बस जैसे आपने जो ये है ख़त्म कर दिए, जो बैकअप आ रहा है, तो एक और आपको लोकेशन दी जाएगी, बस वहां पर आपका जो बजट लेके जाना है और उसको वहां पर अच्छे से लैंड करना है। अब वहां पर भी आपको इसको लैंड ही करना होगा, ऐसे नहीं है कि भाई कि भाई स्काई डाइव कर लिया एंड भाई पैराशूट खोल के हमने लैंडिंग कर ली, नहीं, आपको जो सर्कल आता है येलो कलर का जो सर्कल आता है उसी में ही लैंड करना होगा, उसके आगे नहीं, थोड़ा उसके पीछे भी नहीं, ऐसे नहीं चलेगा भाई, उसी में ही लैंड करना होगा। अब यहाँ पे मेरे पायलट ने थोड़ा सा दूर लैंड किया था तो भी हमारा जो कट सीन है वो ट्रिगर नहीं हुआ यहाँ। और भाई देखो आप, आपको मैं दिखाता हूँ, देखो मेरा पायलट अब यहाँ पर जो है वो थोड़ा सा दूर लैंड करेगा यहाँ से, ठीक है, वो रहा येलो सर्कल और यहाँ पर दूर लैंड कर दिया, तो यहाँ पर नहीं हुआ हमारा जो मिशन है वो फिनिश। आपको जो है वो येलो सर्कल में ही यहाँ पर ऐसे लैंड करना होगा ताकि भाई वो जो एंडिंग का जो कट सीन है वो ट्रिगर हो जाए। एंड दैट्स इट गाइस, आपकी जो ये हाइस्ट है वो हो जाएगी कंप्लीट और भाई आपको मिल जाएंगे आपके पैसे। अगर आप फर्स्ट टाइम कर रहे हो तो भाई आपको बोनस भी मिलेगा ये हाइस्ट कंप्लीट करने के लिए। अब बात करते हैं हम चॉपर वाले या फिर पायलट वाली टीम की। अब यहाँ पे पायलट जो होता है वो अपना हेलीकॉप्टर उड़ा रहा होता है और जो गनर होता है वो ऐसे गन पर बैठा हुआ होता है। तो आपको क्या करना है, आपके जैसे ही बंदे अंदर चले जाए, ठीक है, तो यहाँ पर बहुत सारा बैकअप आएगा ह्यूमन रेड्स लैब के उस वाले बिल्डिंग के सामने। तो जिस पार्किंग लॉट में आप लैंड हुए थे तो वहां से बहुत सारा बैकअप आएगा, एयर से भी आएगा, एयर यानी कि जो चॉपर्स आएंगे वो यहाँ पर भी आएंगे और जो नीचे ये होंगी, ठीक है, गाड़ियाँ होंगी वहां पर भी आएंगे। तो आपको गनर को क्या करना है, आपके गनर को उनको मतलब दूर रखना है, उनको उड़ाना है वहाँ से, मतलब उनको सबको दूर रखना है। और जो भी चॉपर्स आएंगे और उन चॉपर्स को भी आपको मारना होगा, मतलब आपके जो गनर होगा वो उसको उन चॉपर्स को भी मारना होगा। तो आपको क्या करना है, इन चॉपर्स जो आ रहे हैं इन चॉपर्स को आपको मारना होगा। अगर आप नीचे वाले ग्राउंड वाले टीम को ना भी मारे तो भी चल जाएगा, लेकिन आपको जो है इन चॉपर्स को मारना होगा, क्योंकि ये चॉपर्स आपको डैमेज देंगे, आपकी जो वेलकरी है उसको आप डैमेज कर देंगे, जिसकी वजह से क्या हो जाएगा कि आपका जो ये वेलकरी है अगर डैमेज हो गया और जब एंडिंग में आप जब एस्केप कर रहे होगे और तभी ये लोग आ जाए, मतलब जो चॉपर्स आते हैं अगर वो आ जाए और होमिंग आपके ऊपर छोड़े तो आपका वेलकरी पहले ही वीक हो चुका होगा, तो बहुत जल्दी वो डिस्ट्रॉय हो सकता है। तो आपको जो है इन रीइंफोर्समेंट जो चॉपर से रीइंफोर्समेंट्स आती है उनको मतलब ये करना है, ठीक है, मारते रहना है, और जो भी बैकअप आ रहा है उनको आपको मारते रहना है। बस पायलट और गनर का यही काम है, इन दोनों का बस यही काम है, बस जो बैकअप आ रहा है उसको मारना है और हवा में उड़ते रहना है, जिंदा रहना है, बस इन दोनों का इतना ही काम है। और जो आपके बंदे होंगे दूसरे जो ग्राउंड टीम होगी, जैसे ही आपको मतलब उन्होंने अंदर वाला काम जो है वो ख़त्म कर दिया तो आपका जो पायलट होगा वो यहाँ पर पीछे जो आप देखते हो मैप में जो मैंने मार्क किया है पॉइंट, वहाँ पर आपका जो वेलकरी है पायलट जो है आपका वो वहाँ पर लैंड करेगा और वहाँ से आपके जो ग्राउंड मैन वाली टीम है उसको कलेक्ट करके आपको यहाँ से भागना है। और फिर जो चॉपर्स आएंगे, बजर्ड्स आएंगे, वो यहाँ पर तो वो गोली चलाते हैं सिर्फ, लेकिन जो बाद में बजर्ड्स आते हैं वो होमिंग मिसाइल्स भी मारते हैं। तो आप, मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि आपका जो पायलट होगा उसको यार अच्छा खासा मतलब उड़ाना पड़ेगा प्लेन को, प्लेन बोल रहा हूँ हेलीकॉप्टर को, वेलकरी को। तो भाई जो थोड़ा सा एक्सपीरियंस होना चाहिए जो भी आपका पायलट होगा। तो जैसे आपकी जो ये टीम है ग्राउंड्समैन वाली टीम है, बस वो बाहर जैसे ही आएगी तो आपने, मैंने आपको पहले ही बता दिया कि हम कैसे एस्केप हुए थे, तो बस आपको जो आपका पायलट है उसको बोल देना कि भाई ठीक से लैंड करवा दे और हमको यहाँ से लेके चले जा। और बस आपको एंड में कुछ चॉपर्स मार रहे हैं एंड दैट्स इट, आपकी हाइश हो जाएगी कंप्लीट। तो बस गाइज यही थी आज की video and a big shout out to my team Akshat भाई, हीमो भाई और Siddique gamer, thanks for helping me. और अगर गाइज आपने मेरा डिस्कॉर्ड अब तक ज्वाइन नहीं किया तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन में मैंने एफिलिएट लिंक्स भी दिए हुए हैं, अगर आप इंटरेस्टेड है मेरे जैसे पीसी बनाने में तो आप उन लिंक्स से जाकर बाय कर सकते हो प्रोडक्ट, चैनल को थोड़ी हेल्प मिल जाएगी। मिलते हैं गाइज आपसे अगली वीडियो में।